एक्टर ऋषि कपूर एक बार फिर से विवाद का शिकार हो गए। पैंसठ साल के हो चुके ऋषि ने पाक अधिकृत कश्मीर और पाकिस्तान को लेकर एक ट्वीट किया, जिसके बाद वो ट्विटर पर बुरी तरह से ट्रोल हो गए। ऋषि के ट्वीट पर ट्विटर यूजर्स ने उन्हें काफी नसीहत दी। दरअसल, शनिवार को जम्मू-कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री फारुख अब्दुल्ला ने कहा था कि कश्मीर का जो भाग इस्लामाबाद के पास है, वे उनका ही रहना चाहिए और यह बदलने वाला नहीं है। उन्होंने कहा था कि जम्मू-कश्मीर को अधिक स्वायत्तता की जरूरत है, जो लोग आजादी मांगते हैं वो गलत हैं। फारुख अब्दुल्ला के इस बयान के बाद ऋषि कपूर ने लिखा, अब्दुल्ला जी, सलाम। मैं आपसे पूरी तरह सहमत हूँ। जम्मू और कश्मीर हमारा है और पाक अधिकृत कश्मीर उनका है। यही एक तरीका है इस समस्या को निपटाने का, इसे स्वीकार करना होगा। ऋषि कपूर ने अपने ट्वीट में लिखा, मैं पैंसठ साल का हूँ और मरने से पहले पाकिस्तान देखना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि मेरे बच्चे अपनी जड़ को देखें। इस ट्वीट के बाद लोगों ने उन्हें ट्रोल करना शुरू कर दिया। एक यूजर ने कहा कि आपको और आपके परिवार को किसने रोका है, आपके पास पैसा है, जब चाहे पाकिस्तान जा सकते हैं। वहीं कई यूजर्स ने तो ऋषि को शराब पीकर सो जाने की नसीहत दे दी। बता दें कि पाकिस्तान के पेशावर में कपूर खानदान का एक घर है। इस मकान को दीवान बशेश्वरनाथ कपूर ने सन 1918 से 1922 के बीच बनवाया था। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत पाकिस्तान के बंटवारे के बाद कपूर खानदान भारत में शिफ्ट हो गया।